जब नाखून बढ़ जाते हैं हाथों के या पैरों के, तो नाखून काटे जाते हैं, उंगलियां नहीं काटी जाती। ठीक उसी तरह जब अपनों से कुछ मतभेद हो जाता है, हो ही जाता है। जैसे वक्त के साथ नाखून बढ़ते हैं, बाल बढ़ते हैं, ऐसे ही रिश्तों में भी कुछ मनमुटाव, कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो ही जाती है, तो उनको शांत किया जाता है, रिश्ते समाप्त नहीं किए जाते, क्योंकि अपने तो अपने होते हैं। मतलब आपके जो रिश्ते हैं, दोस्त हैं, फ्रेंड हैं, उनका एक अलग महत्व होता है। उसको इतनी आसानी से हमको इग्नोर या कहिए उनको तोड़ने का प्रयास नहीं करना चाहिए। और जो लोग ऐसा करते हैं उनको बाद में एहसास होता है और बाद में से फिर जोड़ते नहीं हैं। बोलते ना, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़े चटकाए, तोड़े ते जोड़े ते फिर ना जोड़े, जोड़े गांठ पड़ जाए। तो इसी के साथ मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप, और मेष राशि के लिए october का जो राशिफल है उसको लेकर हाजिर हुआ हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भाई आने वाला महीना आपके करियर के लिए, शादी विवाह के लिए, मैरिज के लिए, पैसे के लिए, व्यापार के लिए, स्वास्थ्य के लिए, सबके लिए कैसा होने वाला है। बहुत महत्वपूर्ण महीना है। यहाँ शुक्र जो है आपके सप्तम भाव में रहेंगे, अपनी ही राशि में मालव्य नाम का योग बनाएंगे और उसके बाद फिर वो अष्टम भाव में वृश्चिक में चले जाएंगे। वहीं सूर्य इस महीने सत्रह के बाद आपके सप्तम में आएंगे और नीच के हो जाएंगे। बुध की अगर बात करें तो बुध भी, बुध जो ग्रह है वो भी दस तारीख के बाद आपके सप्तम भाव में आ जाएगा। केतु आपके छठे भाव में कन्या राशि में चल ही रहे हैं। मंगल जो है बीस तारीख तक तृतीय भाव में, जहां पर उनका गोचर अच्छा माना जाता है, पर बीस के बाद आपके चतुर्थ भाव में आएंगे और नीच के हो जाएंगे, तो भी बहुत महत्वपूर्ण घटना हुई। साथ में गुरुदेव बृहस्पति जो है वो वक्री हो रहे हैं एक सौ उन्नीस दिन तक, उनके प्रभाव के बारे में जानेंगे जो कि आपके भाग्य के स्वामी है। वही शनि वक्री है पर आपके एकादश भाव में और राहु का गोचर आपके बारहवें भाव में चल रहा है। अब आ जाते हैं रिजल्ट के ऊपर। देखिए, सबसे पहली बात तो जो लोग बिजनेस में हैं, व्यापार में हैं, है ना, उनके लिए तेरह तारीख तक काफी अच्छा है। यहाँ पे कारण उसका क्या है, शुक्र का अपनी ही राशि में होना। हम यहाँ पे प्लस का टिक कर देते हैं कि भैया व्यापार के लिए, बिजनेस के लिए तेरह तारीख तक बहुत अच्छा है और काफ़ी चांसेस है कि आपके पार्टनर के साथ, बिजनेस पार्टनर के साथ आपका बहुत अच्छा रहे। आपको नई पार्टनरशिप भी मिल सकती है, आपके जीवन में कोई नया आ भी सकता है। शादी विवाह, शादी विवाह के मामले में भी तेरह तारीख तक का जो गोचर है वो बड़ा पॉजिटिव दिखाई देता है। इसमें बुध का भी रोल आएगा। दस के बाद यहाँ पर बुध नारायण योग बन जाएगा, थोड़े तीन दिन के लिए ही सही, पर वो भी पॉजिटिव है कि लक्ष्मी नारायण योग बनेगा। पर तेरह के बाद क्या होगा, ये शुक्र जो है यहाँ आ जाएंगे। तो तेरह के बाद मैं इसको मिटा देता हूँ। तेरह के बाद फिर बिजनेस में आपको थोड़ा सा ख्याल रखना है। कारण क्या है कि बुध तो यहाँ आ ही चुके हैं, शुक्र अष्टम में जाएंगे, साथ में सूर्य सत्रह तारीख को आ जाएंगे। तो कहीं ना कहीं तेरह के बाद व्यापार में, बिजनेस में हमको थोड़ा ख्याल रखना है, वहाँ पर एफर्ट, हार्डवर्क, ऑब्स्टिकल आने की उम्मीदें हैं। तो एक तरह से हम इसको प्लस भी मान लेंगे और उसके बाद थोड़ा सा नेगेटिव भी है बिजनेस के मामले में। वहीं स्वास्थ्य की अगर बात करें तो बीस तारीख तक काफ़ी ठीक है, काफ़ी अच्छा है, एफर्ट भी रहेगा, मेहनत भी रहेगी, साहस भी रहेगा और स्वास्थ्य के लिए भी बहुत बढ़िया दिखाई पड़ता है। प्रयास भी आप बहुत करोगे, आपके प्रयास की वजह से आपको भाग्यशाली अपॉर्चुनिटियां भी मिलेंगी, बहुत सारी पॉसिबिलिटी है। कार्य के क्षेत्र पे थोड़ा कंपटीशन भी रहेगा, आप अपने कार्य की जगह पर खुद के साथ साथ अपने जो साथ में कलीग हैं उनको भी मोटिवेटेड करोगे कार्य करने के लिए, उनमें भी सुधार लाने की कोशिश करोगे, वहाँ पर भी अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन लाओगे। थोड़ा बहुत ऑब्स्टिकल जरूर रहेंगे, मंगल है, इसी के साथ साथ आप अपने शत्रुओं को पे भारी पड़ोगे। ये सब बीस तारीख तक होने वाला है, पर बीस तारीख के बाद आपको हल्का सा ध्यान रखना है स्वास्थ्य के मामले में इन सब बातों में। इसका कारण क्या है कि जो मंगल है ना, चौथे भाव में आके नीच के हो जाएंगे। चौथा भाव जल का जगह है, यहाँ जल है बहुत सारा, मंगल अग्नि है, बहुत सारे अग्नि में जल डालो, मतलब आप बहुत सारे जल है वहां पर, वहां पर अगर अग्नि आएगी तो वो तो बुझ जाएगी, उसको तो दिक्कत हो सकती है, तो स्वास्थ्य का फिर हमको ध्यान रखना पड़ेगा। तो फिर यहाँ आप ये भी कह सकते हैं स्वास्थ्य जो है बीस तारीख के बाद थोड़ा सा हमको ख्याल रखना है इस तरह से। अब ये नहीं कह सकते पूरे महीने स्वास्थ्य खराब है, अब बेकार है, शुरू के लिए ठीक है, बीस तारीख तक काफ़ी सही लग रहा है, उसके बाद दिक्कत हो सकती है। और ख़ास करके अगर किसी को हार्ट से रिलेटेड दिक्कत है, ब्लड से रिलेटेड दिक्कत है, टेम्परेचर से रिलेटेड दिक्कत है, पित्त से रिलेटेड दिक्कत दिक्कत है, आयुर्वेद में होते हैं ना वात पित्त कफ, उसमें से पित्त की जो बीमारियां हैं वो थोड़ी बढ़ सकती हैं। अब जब बीस तारीख के बाद मंगल यहाँ आएंगे तो कार्य के क्षेत्र में कंपटीशन रखेंगे, पर उच्च की दृष्टि है, मतलब कार्य में कंपटीशन, थोड़ा बहुत पॉलिटिक्स स्ट्रगल थोड़ा सा बढ़ेगा, पर चीज़ें ठीक हैं, चल जाएंगी। ग्यारहवें भाव में शनि बैठे हुए हैं, अब ये शनि बैठे हैं, इन पर मंगल की भी दृष्टि आएगी तो बड़े भाई की लाइफ में कुछ उतार चढ़ाव रह सकते हैं। आपके जो सीनियर्स हैं, बड़ी बहन है, बड़ा भाई है, आपसे कोई बड़ा है कहीं ना कहीं, वहाँ आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। हालांकि शनि खुद का गोचर एकादश भाव में अति शुभ माना जाता है, अच्छा माना जाता है, पर एक तो बकरी ग्रह बैठा है, ऊपर से नीच के ग्रह की दृष्टि आ रही है, तो कहीं ना कहीं लाभ के मामले में कुछ पैसा आपका अटक भी सकता है। बीस तारीख के बाद लाभ में थोड़ी कमी आ सकती है और हमको कोई बहुत बड़ा चीज़ करने के लिए ये कह रहा है कि भैया ना करो इस समय, बड़ा रिस्क ना लो, ऐसा मंगल यहाँ पे कह रहे हैं। इसके साथ साथ मंगल की चौथी दृष्टि यहाँ पर आएगी इस इस भाव में। इस भाव में जब आएगी तो सूर्य और बुध को इफ्लिक्ट करेगी, जहाँ पे सूर्य पहले से ही बैठे हुए हैं सप्तम में। ये बातें बात की हो रही है, बीस के बाद की हो रही है, तो सूर्य ईगो बढ़ाते हैं।
आपको ऐसा लगता है कि मैं बहुत कुछ हूँ, तो आपकी जो पत्नी है या पति है वो चाहेगा कि उसकी तरह से चीज़ें हों। ऐसे में आपने भी कहा कि भैया मेरी तरह से हो तो फिर कन्फ्लिक्ट बढ़ सकता है, क्योंकि मंगल की जो चौथी दृष्टि है वो कमांड करना चाहती है, वो वहाँ पर डिसिप्लिन लाना चाहती है, वो चाहती है कि इस तरह से चीज़ें हों। मदर का भी ये भाव है, अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो मदर और आपकी जो वाइफ है उनके बीच में कुछ अगर पहले से टेंशन है तो टेंशन बढ़ सकती है, क्योंकि मदर भी चाहेगी, कंट्रोल करना चाहेगी सेवन्थ हाउस को। ये ये भी कहता है कि अगर आपकी मदर आपके कार्य में है, कार्य में मतलब आपकी हेल्प करती है, तो वो थोड़ा सा आपको बिजनेस के बारे में क्या करना है क्या नहीं करना है, आपका भाई आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, इस तरह की एडवाइस जो उनका थोड़ा इंटरफेरेंस जो है आपके कार्य में 20 तारीख के बाद रह सकता है। ये मंगल दिखा रहे हैं। वहीं गुरु की बात करें तो गुरु वक्री होने के बावजूद भी आपके लिए अच्छे ही हैं, शुभ चल रहे हैं गोचर में। धन की जो आमदनी आ रही है उसमें नए सोर्स बनाने की प्रॉमिस तो नहीं करते, पर पुराने सोर्सों से आपका धन आता रहेगा। इस चीज़ को गुरु दिखा रहे हैं। थोड़ा बहुत आपको बुद्धिमानी से काम लेना है, गुस्से से बचना है, ईगो से बचना है। कंपटीशन का मतलब अपने ऊपर काम करना होता है, पर उसमें होश खो देना, जल्दबाजी में पड़ जाना, ध्यान नहीं रखना अपने खाने पीने नींद का बैलेंस खो देना, वो सब आपको ध्यान में रखना है कि भाई ऐसा नहीं करना है। और स्वास्थ्य का ध्यान रखना है आपको, क्योंकि स्वास्थ्य की दृष्टि से महीना 20 के बाद थोड़ा सा सेंसिटिव है। अब ये गुरु क्या करेंगे, ये इसके साथ साथ कुछ योग भी बनाएंगे, कुछ अच्छा भी लाएंगे जब गुरु वक्री हो रहे हैं, हायर एजुकेशन के लिए, एजुकेशन के लिए और शादी विवाह में जब गुरु वक्री होंगे, जिसे किसी की शादियां नहीं हो रही है तो उसमें थोड़ा सा गुरु आपको हेल्प करेंगे। पर गुरु वक्री ये भी कहते हैं कि भाई कोई बहुत बड़ा बदलाव आप इस महीने में ना करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। शनि की अगर हम बात कर लें, अगर बाय चांस गुरु आपके अच्छे नहीं हैं तो क्या करें, गुरुवार का फास्ट करें, गुरुओं की रेस्पेक्ट करें, पीपल आदि का पेड़ लगाएं। पीपल का पेड़ वृक्ष लगाना वैसे भी बहुत अच्छा है, है ना, क्योंकि हमारे पूरे पृथ्वी पे वृक्षों की कमी तो है ही, ये अपने आप में शुभ काम है। गुरु को मंदिर से जोड़ते हैं तो मंदिर जाना बहुत बढ़िया रहता है। और इसके साथ साथ गुरु को हम अपने टीचर्स से तो जोड़ते ही हैं, बड़े भाई बहन जिनसे भी हमें शिक्षा मिलती है वो सब, माता पिता सभी आपके गुरु हैं जिनसे आप कुछ सीख रहे हो, तो उनके प्रति रेस्पेक्ट रखना, कहीं ना कहीं बुद्धिमानी से काम लेना, ज्ञान से काम लेना, ज्ञान की रेस्पेक्ट करना, ये गुरु को अच्छा करता है, गुरु बढ़िया होता जाता है उस व्यक्ति का। अब देखिए शनि, शनि अच्छे हैं, वक्री हैं तो कार्य में आपने देखा होगा पिछले एक दो महीने से थोड़ा हार्डशिप बढ़ी होगी, एफर्ट थोड़ा लग रहा होगा, पर फिर भी एकादश भाव के गुरु, एकादश भाव के किसी भी ग्रह को अच्छा मानते हैं तो शनि को तो खासकर शनि राहु एकादश में आपका अच्छा रिजल्ट देते हैं। मेहनत करनी पड़ेगी, लेजीनेस आपके अंदर ला सकते हैं, क्योंकि राशि को देख रहे हैं आपकी, लग्न को देख रहे हैं, और शनि की जो नेगेटिव क्वालिटीज है वो भी दे सकते हैं अगर आपकी कुंडली में नीच के हैं, प्रॉब्लम में है, नीच भंग नहीं हो रहा है, नवांशा में भी अच्छे नहीं है, दशांशा में भी अच्छे नहीं है, तो अपनी क्वालिटीज दे देंगे। और शनि की क्वालिटी क्या है? आलस्य का होना, एडिक्शन की तरफ जाना, कार्य से पूरा ना करना कार्य को, जो नेगेटिव क्वालिटीज़ हैं, पॉजिटिव क्वालिटीज़ की उल्टी है, डिसिप्लिन होना, हार्डवर्क होना, अपनी चीज़ों को प्राप्त करने के लिए लगे रहना, संघर्ष करना। शनि संघर्ष से ही देते हैं। ग्यारहवें भाव में शनि आए हैं तो लाभ के लिए संघर्ष करना पड़ेगा, पर लाभ होगा। इच्छा पूर्ति के लिए संघर्ष करना पड़ेगा, पर इच्छा पूर्ति होगी। बड़े भाई के साथ थोड़ा बहुत संघर्ष रहेगा, पर अल्टीमेटली चीज़ें ठीक हो जाएंगी अपनी ही राशि में, ऐसा शनि यहाँ पर कह रहे हैं। शनि की तीसरी दृष्टि देख ली हमने, पांच जो सातवीं दृष्टि है वो पंचम भाव पर आ रही है, जो कि प्रेम का है, प्यार का है, पढ़ाई लिखाई का भी यही भाव है, बौद्धि का भी यही भाव है। तो थोड़ा बहुत सर में ये रहना कि भाई बहुत ज़्यादा शांति का ना रहना, दूरदृष्टि की जो प्लानिंग है लंबी प्लानिंग ना करें हम, शॉर्ट शॉर्ट लाभ को देखें, छोटे मोटे लाभ को देखें, कल होने वाली चीज़ों के बारे में ज़्यादा ध्यान दें, तो ये सब ध्यान रखना है। और इनहेरिटेंस के भाव पर भी उनकी दृष्टि है, जहां पर बाद में शुक्र आएंगे तो इनहेरिटेंस के लिए योग बन रहा है। अगर ऐसा कुछ चल रहा है तो आपको इनहेरिटेंस वगैरह मिल सकती है। सडन मनी का लाभ हो सकता है, स्टॉक मार्केट वगैरह से भी आपको लाभ होने की संभावनाएं इस महीने बनी हुई है, इसकी पॉसिबिलिटी है। पर इसके लिए आपका पंचमेश का अच्छा होना, शुक्र का अच्छा होना जन्मपत्री में बहुत ज़रूरी है। उसको देख के ही हम कोई निर्णय ले सकते हैं कि हाँ भाई हो गई होगा। पर गोचर में हाँ थोड़ा चांसेस तो है आपका। इसका कारण क्या है? कारण यही है कि जो पंचम भाव है सत्रह से पहले उसको आप ये कह सकते हो ज़्यादा चांस है, क्योंकि पंचमेश जो है सप्तम में रहेगा और बाद में नीच का हो जाएगा आपका सत्रह के बाद, तो सत्रह से पहले आपका थोड़ा सा ज़्यादा चांस है। इसके बाद इन चीज़ों को हम कंक्लूड करें, भाग्य की बात करें तो भाग्य का स्वामी वक्री हो रहा है। अब भाग्य थोड़ा स्लोली तो साथ कर साथ देगा, तो भाग्य को हम कह सकते हैं कि भैया ठीक ठीक ही है, कोई बहुत ज़्यादा भाग्य साथ देने वाला नहीं है। करियर के मामले में अच्छा है, बिजनेस के मामले में जो है वो आपका शुरू में अच्छा है, उसके बाद हमको थोड़ा सा ख्याल रखना है। इसी तरह से अगर मैरिज लाइफ की बात करें तो 20 तारीख तक ज़्यादा अच्छा है मैरिज लाइफ के मामले में, क्योंकि जब मंगल यहाँ आएंगे तो डिस्टर्ब करेंगे आपके। पढ़ाई लिखाई की बात करें तो 17 तारीख तक बढ़िया है, उसके बाद थोड़ा सा हमको ख्याल रखना है। फॉरेन विदेश अगर आप जाना चाहते हो तो उसके योग तो ज़रूर बने हुए हैं। बारहवें भाव में राहु आपको बाहर विदेश छुट्टी आदि घूमने के लिए बढ़िया है, पर ये थोड़ा सा कई बार ऐसा था काम को छोड़ के विदेश जाना, अपने काम में मन ना लगना, ये सब चीज़ें भी करते हैं, तो उस उस क्षेत्र में फिर थोड़ा सा नेगेटिव है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं। प्रयास की बात करें, तृतीय भाव का स्वामी जो होता है प्रयास, हार्डवर्क, मेहनत, उसका अगर हम बात करें तो सत्रह तारीख तक उसके ज़्यादा अच्छे योग हैं, क्योंकि मंगल यहाँ पे बैठे रहेंगे, आपको प्रयास करने की शक्ति देंगे, मेहनत करने की शक्ति देंगे, एफर्ट करने की शक्ति देंगे, और उससे फिर कुछ रिजल्ट भी आएंगे, हार्ड वर्क से रिजल्ट आएंगे। पर उसके बाद जब मंगल नीच के हो रहे हैं तो ऐसा हो सकता है कि आप सोचें यार थोड़ा बाद में कर देते हैं, थोड़ा डिले कर दे चीज़ों को, ये सब चीज़ें होती है। और आपका फोकस अपने वर्क और काम से ज़्यादा घर पे ज़्यादा आ जाए, और घर में तो भैया बहुत ज़्यादा एफर्ट दिखाने की आवश्यकता नहीं है, वहाँ तो प्रेम, आपस में समझदारी, ये सब चीज़ें ज़्यादा काम में आती हैं। बाकी हनुमान जी की पूजा, हनुमान जी का हनुमान चालीसा, संकट मोचन, बजरंग बाण आदि का पाठ बहुत बढ़िया रहेगा आपका इस महीने। वैसे आपके लिए वैसे भी अच्छा है, मंगल की राशि है आपकी, पर इस महीने थोड़ा वो नीच के हो रहे हैं तो उसका और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है। तो सारे ग्रह हमने देख लिए, अब आ जाते हैं त्योहारों के ऊपर। त्योहारों की बात करें तो इस महीने एक तो दिवाली आएगी, तो आप सभी को दीपावली की शुभकामनाएं। और जो लाइट का त्यौहार है, प्रकाश का त्यौहार है, आपके जीवन में सुख शांति और समृद्धि लेकर आए। दो तारीख की गांधी जयंती है, तीन तारीख का आपका शरद नवरात्र है जो शुरुआत होगी और आपके बारह तारीख तक जाएंगे। बारह को आपका दशहरा हो जाएगा। बीस तारीख की संडे के दिन करवा चौथ होगी, उनतीस की धनतेरस है, इकतीस की छोटी दिवाली है। तो जाहिर सी बात है फिर नवंबर में आपकी एक तारीख को बड़ी दिवाली हो जाएगी। और अगर व्रत की बात करें तो तेरह तारीख की पाप अंकुशा एकादशी है, जो भगवान हरि विष्णु के भक्त हैं उनके लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। सत्ताईस की रामा एकादशी, दो तारीख की अश्वनी अश्वनी अमावस्या है और सत्रह तारीख की जो है पूर्णिमा है आपकी। सत्रह की तुला संक्रांति है। पंद्रह और उनतीस का भौमा प्रदोष व्रत है, तीस तारीख की संक्रांति है और बीस तारीख की संकष्टी है। तो ये हो गए हमारे त्यौहार। ये संकष्टी है, अमावस्या है, ये हर महीने आते हैं, है ना, पूर्णिमा वगैरह। तो ये दो चार दिन ही महीने में पड़ते हैं, ऐसा भी नहीं कि दस दिन है। अगर हम इस दिन फास्ट रखते हैं या फिर पूजा प्रार्थना करते हैं, दान पुण्य करते हैं, किसी की मदद करते हैं, तो बहुत ज़्यादा अच्छा आपके लिए है। इसको लगातार आप करते आ रहे हैं तो बाद में कोई ग्रह दशा ऊपर नीचे जाती भी है तो आपको काफ़ी हेल्प हो सकता है। रेमेडी के नाम पे ये बहुत बढ़िया है। अब इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ और आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप पहली बार इस चैनल पर हैं और ज्योतिष में आपकी रुचि है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, घंटी वाला बटन दबा सकते हैं। आपकी जो भी सलाह हो उसको दीजिएगा दीजिएगा ज़रूर। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। धन्यवाद, नमस्कार।